आज हम बना रहे हैं Paneer Pasanda बिल्कुल restaurant style का तो इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करिएगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना और kitchenhandi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आए ना तो आप एक लाइक दीजिएगा और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। तो मैंने ये आधा किलो paneer लिया है। ये जो paneer रहता है ना, मालूम है कि थोड़ा ये गीला रहता है तो इसे अभी हमने पोंछ लिया किचन टॉवल से। और जो इसके साइड्स है ना, इसे हम इस तरीके से ट्रिम कर लेंगे ताकि हमें एक स्क्वायर ब्लॉक मिल जाए। तो हमारी रेसिपी के लिए हमें ना स्क्वायर ब्लॉक ही चाहिए। तो जो ये एक्स्ट्रा आपको दिख रहा है ना, तो ये हम इसे ट्रिम कर लेंगे और इसको हम फेंकेंगे नहीं। अब इसी रेसिपी में हमें इसको यूज़ करना है। तो हमने इसकी जो साइड्स है ना, उसको हमने ट्रिम कर लिया है। ये एक बहुत ही रिच रेसिपी है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाइएगा। तो देखिए ये एक स्क्वायर टाइप का हमारा ब्लॉक बनके तैयार हो गया है। ये जो हमने ट्रिम की हुई साइड्स थी ना, इसको हम एक अलग से प्लेट में निकाल लेते हैं और चलिए इसको साइड में हम रख देते हैं और अपने ब्लॉक की तरफ चलते हैं। तो ये हमारा paneer का ब्लॉक है ना, इसके हमें इस तरीके के पतले पतले स्लाइसेस कट करने हैं, लेकिन थोड़े मोटे रखिएगा, ज़्यादा पतला इसे नहीं कट करना है। इस तरीके का मोटा मोटा थोड़ा कट करना है इसे। तो ये जो रेसिपी है ना, ये अलग टाइप की रेसिपी बनती है और थोड़ा अलग टाइप का इसका टेक्सचर रहता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसको इस बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चों की छुट्टियां आ रही हैं तो आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा इन छुट्टियों में। तो ये हमने कट कर लिए सारे स्लाइसेस को और ये आप देख सकते हैं इस तरीके का हमने इसे कट किया है। तो ये जो paneer है ना, इसके स्लाइसेस को हम साइड में रख देते हैं। और ये हमने paneer जो ट्रिम करके ली थी ना, वो 100 ग्राम के लगभग है। इसमें एक इंच अदरक, दो हरी मिर्चें बारीक कट करके डाली है, एक बड़ा चम्मच बादाम, एक बड़ा चम्मच काजू और एक बड़ा चम्मच पिस्ता है ना, उसको बिल्कुल बारीक कट करके डाला है हमने। और दो बड़े चम्मच हरा धनिया भी बारीक कट करके डाल दिया है। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हमने इसमें दालचीनी का पाउडर डाला है और आधा चम्मच हमने इसमें गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। और हल्का सा इसमें हमने चीनी डाला है, बिल्कुल हल्का सा। तो अब हम इसे हाथ से मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो आप देख सकते हैं ये जो ये जो हमारे paneer की स्टफिंग है ना, वो देखने में बहुत ही बढ़िया लग रही है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं हल्का हल्का इसमें मॉइस्चर जैसा है, देखिए इसमें कितने अच्छे से बाइंड हो रहा है। तो इस तरीके का ही हमारा ये होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। बहुत ज़्यादा गीला हो जाए थोड़ा सा रवा डाल दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे हमें स्टफ़ करना है। तो ये हमने paneer लिया है और paneer के ऊपर जो ये जो स्टफिंग है ना, वो पूरी अच्छे से फैला देंगे। थोड़ी सी मोटी लेयर रखेंगे ताकि ये जो स्टफिंग है ना, उसकी पूरी की पूरी जो अंदर की बाइट है ना, वो हमारे मुंह में आनी चाहिए और टेस्टी लगना चाहिए। तो इस तरीके से मैंने इसे ऊपर पूरा फैला लिया है। अब हम इसे कवर कर देंगे। ये मैंने दूसरी स्लाइस ली है paneer की।
पहले इसे अच्छे से हम स्मूथ कर लेंगे और फ्लैट कर लेंगे और फिर हमने दूसरी स्लाइस ले करके और इसके ऊपर हम इसे कवर कर देंगे इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं ये कितना बढ़िया, कितना सुंदर लग रहा है देखने में। इसकी स्टफिंग के लिए ना आलू का इस्तेमाल मत करिएगा। इस रेसिपी में ना जो हमारा पनीर पसंदा है ना, इसमें हम आलू का इस्तेमाल नहीं करते। ये एक बहुत ही रिच डिश है, तो इसके लिए हम इसमें ड्राई फ्रूट्स का ही इस्तेमाल करते हैं और paneer के अंदर भी हम paneer का ही इस्तेमाल करते हैं। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और ये मेरा एक लास्ट में सिर्फ एक स्लाइस बच गई थी, तो मैंने इसे इस तरीके से ट्रायंगल में कट कर लिया है और इसे भी हम अच्छे से अपनी जो स्टफिंग है ना इसके ऊपर हम इस तरीके से फैला देंगे। इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर करिएगा और यदि आपको किशमिश पसंद है ना तो इसे भी काट करके बारीक बारीक आप इस रेसिपी में डाल सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं हमने सारे जो paneer के पीसेस थे ना उसको स्टफ़ कर लिया है। तो ये हमारा पनीर पसंदा का जो फर्स्ट स्टेज है ना वो पूरा हो चुका है। तो चलिए अब हम सेकंड स्टेज पे चलते हैं। तो हमने एक बॉल में दो बड़े चम्मच मैदा लिया है, इसमें एक बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे विनीगर, वाइट विनीगर का मैंने इस्तेमाल किया है। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसकी एक गाढ़ी सी स्लरी बना लेनी है इस तरीके से। तो चलिए अब हम अपने जो paneer को स्टफ़ किया हुआ है ना वो इसमें अच्छे से कोट कर लेते हैं। इसे हमें अच्छे से चारों तरफ से बढ़िया सा कोट कर लेना है ताकि इसकी जो स्टफिंग है ना वो निकलनी नहीं चाहिए। तो हमने ये बढ़िया सा चारों तरफ से इसे कोट कर दिया है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो ये मैंने जो तेल लिया है ना इसे मैंने मीडियम फ्लेम पे गरम कर लिया था और जो हमारा paneer है ना इसे भी हमें मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे फ्राई करना है। लेकिन ये याद रखिएगा कि इसे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, इसका जो कलर है ना वाइट ही रहना चाहिए, वो कलर जो है वो चेंज नहीं होना चाहिए। इसे हमें दोनों तरफ से उलट पुलट करके इसे अच्छे से हमें पका लेना है। आप देख सकते हैं इसका जो कलर है ना वो चेंज नहीं हुआ है, इसका कलर ऐसा ही रहना चाहिए, वाइट कलर ही इसका रहना चाहिए, इसका जो कलर है ना वो चेंज नहीं होना चाहिए, हमें इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, ये याद रखिएगा। तो चलिए ये तो बढ़िया से हमारे फ्राई हो गए और इसे हम चलिए अब निकाल लेते हैं। और जो बाकी बचे हुए हमारे जो paneer है ना वो भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे paneer का जो कलर है ना वो बिल्कुल चेंज नहीं हुआ है, ऐसा ही रहना चाहिए। इसी तरीके से हमने सारे के सारे paneer को कर लिया फ्राई। तो चलिए gravy बनाते हैं। तो gravy बनाने के लिए एक बड़ा चम्मच हमने तेल लिया है, इसमें डाल देंगे तीन बड़े चम्मच बटर। इसमें बटर का इस्तेमाल ज़्यादा होता है इस, इस रेसिपी में। और अब हम इसमें डाल देंगे दो तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची को क्रश करके डाला है, एक हमने इसमें डाला है दालचीनी, तीन लवंग, तीन हरी इलायची, एक छोटा चम्मच जीरा और इन सबको हम एक मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे पका लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक इंच अदरक, सात से आठ हम इसमें डाल देंगे लहसुन, और इन्हें भी हमें हल्का सा पका लेना है ताकि जो लहसुन का कच्चापन निकल जाए। आठ से दस हमने इसमें काजू, तीन हरी मिर्च हमने इसमें डाला है और हमने इसको भी एक मिनट फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें चार मीडियम साइज़ के जो प्याज है ना, उसको हमने रफली चॉप करके डाला है, ऐसे मोटा मोटा कट कर लिया है और इसे हमें स्लाइटली जो पिंकिश कलर आने तक, यानी इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का इसको जब तक थोड़ा सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। अब हम इसमें डाल देंगे चार बड़े टमाटर, इसको भी हमने इस तरीके से मोटा मोटा कट करके डाला है। अब हम डाल देते हैं एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हमने इसमें धनिया पाउडर डाला है और एक छोटा चम्मच हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि हमारे जो टमाटर है ना वो सॉफ्ट ना हो जाए। तो चलिए इसे ढक देते हैं। पाँच मिनट के बाद मैंने इसे चेक किया है तो आप देख सकते हैं हमारे जो टमाटर है ना वो सॉफ्ट हो गए हैं और हमारा प्याज भी है वो गल गया है इसके अंदर। तो चलिए अब हम अपने गैस को बंद करते हैं और इस मिक्सचर को कर देते हैं पूरी तरीके से ठंडा। जब ये मिक्सचर पूरी तरीके से ठंडा हो जाए ना, तब इसमें जो तेज पत्ते हमने डाले हैं वो हम इसमें से निकाल देंगे। इसका जो फ्लेवर है वो हमारे मिक्सचर में आ चुका है और ये हमने कर लिया पूरी तरीके से ठंडा। और ठंडा होने के बाद इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे अपने मिक्सी के जार में और इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लेना है इस तरीके से। चलिए इसकी लास्ट तैयारी कर लेते हैं gravy की। तो हमने एक छोटा चम्मच इसमें तेल डाला है, दो बड़े चम्मच बटर डाला है। तेल डालने से जो बटर है ना वो जलता नहीं है, इसके लिए हमने इसमें बटर डाल देते हैं। दो हरी मिर्चों को बारीक कट करके डाला है, एक छोटा चम्मच हमने इसमें अदरक को भी बारीक कट करके डाला है और इन सबको लो फ्लेम पे एक मिनट हम पका लेंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए ना बटर या फिर आप घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, इन दोनों में से जो भी चीज़ अवेलेबल है उसे आप इस्तेमाल कर लीजिएगा। तो ये हमने छन्नी ली है और जो हमने ओनियन टमाटो का जो पेस्ट बनाया था ना, जो प्याज टमाटर का, उसे हम इसमें छान लेंगे बढ़िया सा, ताकि हमारा जो gravy है ना वो बिल्कुल सिल्की लुक आए। अब हमने क्या किया है कि जो हमारा मिक्सी था ना उसमें मैंने आधा कप पानी डाल दिया है ताकि उसके अंदर का भी मसाला जो है वो पूरी तरीके से निकल आए और उसे भी हम अच्छे से छान लेंगे इस तरीके से। Gravy बनाने के लिए जो हमने इसमें सात आ, सात से आठ जो काजू यूज़ किया है उसकी जगह पे आप एक बड़ा चम्मच मगज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हमने छान लिया है इसको बहुत बढ़िया सा आप देख सकते हैं और इसका जो टेक्सचर आप देख सकते हैं बिल्कुल सिल्की लुक आया है ना इसका टेक्सचर। तो चलिए इसमें डाल देते हैं अब इसमें हरा धनिया, ताकि हमारी जो gravy है ना इसका टेस्ट ना और बढ़ के आए। तो इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
और इसमें एक छोटा चम्मच हम कसूरी मेथी है उसको इस तरीके से क्रश कर लेंगे हाथ से और इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। ये जो कसूरी मेथी का जो इसका टेस्ट है ना, इस रेसिपी में बहुत ही बढ़िया लगता है और एक इसमें उबाल आने देते हैं। तो देख सकते हैं इसमें एक उबाल आना शुरू हो गया है। तो इसमें अब हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच फ्रेश मलाई। जो फ्रेश मलाई आती है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेश क्रीम का, या फिर घर पे आपके दूध के ऊपर की मलाई है ना, उससे भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। तो हमने अपने गैस का फ्लेम कर दिया है बंद, क्योंकि हमारी gravy हो गई तैयार। तो मैं आपको दिखाती हूँ इसका टेक्सचर, देख सकते हैं बिल्कुल लग रहा है ना restaurant style का, हमारे घर पे ही बन के तैयार हुई है ये gravy. और ये जो हमने Paneer Pasanda जो है हमें इस तरीके से कट करना है। इसमें एक में हमें चार पीसेस कट करना है, लेकिन मैं आपको दो पीस कट करके दिखा रही हूँ ताकि इस आपको जो इसके अंदर का टेक्सचर है ना वो बढ़िया सा दिखाई दे। देख सकते हैं आप ये कितना बढ़िया लग रहा है। तो एक में आप चार पीसेस बनाइएगा, बहुत बड़े-बड़े पीसेस भी अच्छे नहीं लगते हैं खाने के लिए। इसी तरीके से हमें अपने सारे के सारे Paneer Pasanda को पीसेस में कट कर लेना है। तो इस pasanda को सर्व करने के लिए ना ये नहीं है कि हम अपनी gravy जो हमने बनाई है कढ़ाई में उसमें ही इसे डाल करके मिक्स कर लेंगे, ऐसा नहीं इसे सर्व करते हैं, नहीं तो इसकी जो सारी की सारी जो स्टफिंग है ना वो निकल जाती है। तो चलिए बता दूँ इसे कैसे सर्व करना है। तो पहले हम इसकी gravy जो है ना वो हम प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरीके से आप इसकी gravy का टेक्सचर देख ही सकते हैं कितना बढ़िया आया है, बिल्कुल होटल स्टाइल का। तो अब हम अपने paneer pasanda के जो पीसेस है ना वो इसमें डाल देंगे और गार्निश कर देंगे हरे धनिए के साथ। तो लग रहा है ना एकदम यमी हमारी रेसिपी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.